आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन में कोई App Double Kaise Karen या फिर कोई ऐप डुअल कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए, नीचे आकर आएगा ऐप्स, इस पर आप क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर नीचे देख सकते हैं डुअल ऐप। अगर आपके फ़ोन में डुअल ऐप नहीं है तो आपके फ़ोन में ऐप क्लोनर के नाम से हो सकता है या फिर ऐप क्लोन के नाम से हो सकता है। जैसा कि देख सकते हैं इस तरीके से हो सकता है ऐप क्लोन या फिर ऐप क्लोनर या फिर डुअल ऐप। तो अगर आपको नहीं मिलेगा सेटिंग में, तो जब आप सेटिंग्स ओपन करेंगे अपने फ़ोन में तो उसके बाद ऊपर आएगा सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद टाइप करिए डी यू ए एल। इतना टाइप करने के बाद आएगा डुअल ऐप सर्च में, तो इस पर आप क्लिक करिए। तो जैसे कि हम सेटिंग में से ओपन कर रहे हैं तो ये हमने डुअल ऐप इस पे क्लिक किया तो ऐसा पेज आपके सामने आएगा। अब आपके फ़ोन के जो ऐप डुअल ऐप सपोर्ट कर रहे हैं वो सारे ऐप आ चुके हैं। जैसे कि हमारे फ़ोन में हम इन सारे एप्लीकेशन को डुअल यानी कि डबल कर सकते हैं। तो एग्ज़ाम्पल के लिए आपको दिखाने के लिए हम व्हाट्सअप को डबल कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आएगा डुअल ऐप्स, इसके सामने इसे चालू करिए। इसे चालू करने के बाद देख सकते हैं दूसरा व्हाट्सअप हमारी होम स्क्रीन पर आ गया है। तो इसमें हम अपने दूसरे नंबर से आईडी बनाकर इसे चला सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर फेसबुक कर लेते हैं। तो ये हमने फेसबुक पे क्लिक किया और डुअल ऐप चालू करेंगे तो देख सकते हैं दूसरा फेसबुक आ गया है। तो इसी तरीके से जिस App Ko Double करना है उसके सामने इस ऑप्शन को चालू करिए और इस तरीके से ऐप को डुअल करें किसी भी फ़ोन में। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।